Hello student, welcome to PVRstudy. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो, class6 का NCERT Math हम सब पढ़ रहे थे। प्रायोगिक ज्यामिति हम पहुंच चुके हैं, यानी कि ज्योमेट्री आज शुरू करेंगे, प्रैक्टिकल वाली ज्योमेट्री। तो इस क्लास को ध्यान से देखना, NCERT बेस्ड ये सभी कॉन्सेप्ट आपको सिखाए जा रहे हैं और आपने उम्मीद करते हैं कि PVRstudy ऐप में कोर्स ले लिया होगा, जिससे कि आपका कोर्स जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाए। तो चलिए हम आपको कुछ मूलभूत जानकारियाँ दिखाते हैं जिनसे आपका थोड़ा सा basic कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और फिर आप अपनी ज़िंदगी की इस भाग दौड़ में आगे बढ़ सकेंगे। ये जो चित्र आप देख रहे हैं, ज़िंदगी में कहीं ना कहीं आपसे इससे मुलाकात हो गई होगी और आप इससे परिचित होंगे। ये है क्या भैया? इसको हम लोग देसी भाषा में पटरी बोलते हैं, लेकिन इसको रूलर कहा जाता है या फिर इंग्लिश में स्केल कहा जाता है। इसकी अगर अब विशेषता के बारे में चलें, विवरण के बारे में, तो इसका सैद्धांतिक रूप से कोई चिन्ह नहीं होता है कि भैया चिन्ह बना दो पटरी का, परंतु ज्योमेट्री बॉक्स की रूलर में एक किनारे अनुदिश सेंटीमीटर के चिन्ह होते हैं और कभी-कभी दूसरे किनारे पर इंचों में चिन्ह होते हैं। तो देखो इसमें इंचों में तो नहीं, सेंटीमीटर के चिन्ह हैं, जो कि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ जूम करके, थोड़ा सा आप देख लो। हाँ, तो आ, थोड़ा सा रुको, देखो अगर इधर उधर हो रहा है तो भागना मत। ये देखो लिखा है ना, 1 2 3 4 5 6, गिनती लिखी है ना। तो चलो हम आपका एक और कॉन्सेप्ट क्लियर कर देते हैं। आप एक चीज़ ध्यान से देखो, ये जो मोटी लाइन है यहाँ पे जीरो लिखा है, लिखा नहीं गया है लेकिन ये जीरो माना जाता है, ठीक है। तो ये है भैया जीरो, यहाँ पर जीरो है, फिर यहाँ पे 1 है, फिर ये 2 है, 3 है। इसके बीच में जो ये लाइनें हैं छोटी छोटी वाली, इनको आप बहुत ध्यान से देखो, अभी आगे काम लगेगा। इनको आप ध्यान से देखो, एक लाइन है ना, देखो 2 है, और ये इसी के बीच में ये 3 है, और ये 4 है, और ये मोटी वाली जो थोड़ा सा बड़ी लाइन है, ये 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 पांचवी लाइन है ना, 5 लाइन ये हो गई। बहुत ही ध्यान से देखो। उसके बाद अगर हम आगे गिनते हैं, ये 6 है, ये 7 है, इसके पहले देखो एक छूट गई है, ये 8 है और ये 9 है, और फिर इस मोटी वाली लाइन को गिनेंगे तो 10 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 10। यानी कहने का मतलब एक दूसरे के जो बीच में 10 का अंतराल है, कितने का है? 10 का अंतराल है, है ना। तो एक बात यहाँ पर और समझ लो, अभी मौका है तो मैं आपको समझा दे रहा हूँ। अगर आपको कहीं 3.2 सेंटीमीटर का लाइन खींचना है तो क्या करोगे पता है? पहले देख लो, अभी आगे काम आएगा तो फिर हम बहुत अच्छा नहीं दिखा पाएंगे। ये 3 तक तो आप खींचोगे, पक्का है ये, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि इससे कम कर दोगे। लेकिन जो 2 वाला है ना, ये 3.2, इसके बाद के छोटे-छोटे जो लाइनें हैं, ये 1 और ये 2, यहाँ तक आप कवर करोगे। यानी 3.2 कहने का ये मतलब है आप यहाँ तक खींचोगे। देखो हमारा थोड़ा सा हाथ भाग जा रहा है, ये ब्लू लाइन गड़बड़ है, उसके एक लाइन पहले तक, उसके एक लाइन पहले तक खींचेंगे। आ, ये जहाँ से मैंने ब्लैक लाइन खींचा है 3.2 आपका इसी पे पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा? 3.2, जहाँ से ये हमारी ब्लैक लाइन शुरू हो रही है उसी पड़ेगा। समझ गए ना? तो ये चीज़ आप समझ लो कॉन्सेप्ट यहाँ से।
चलो तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसका प्रयोग भी सीख लो भैया। इस उपकरण का प्रयोग क्या करने के लिए किया जाता है? रेखाखंड खींचना और उनकी लंबाई नापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, जिससे कि सीधी लाइनों को खींचा जा सके। दूसरी एक मुसीबत आपके सामने आ रही जो कि आप देख रहे होंगे इस चित्र को, फिगर में, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं भैया परकार बोलते हैं, जिसे इंग्लिश में कंपास कहा जाता है। क्या बोलते हैं? कंपास कहते हैं। इसको आपने देखा होगा, इसमें एक सिरे पे सुई होती है, दूसरे सिरे पे एक खाना होता है, मतलब एक बंद करने लायक होता है जिसमें पेंसिल वगैरह बंद कर देते हैं, कस देते हैं। आपने सभी ने देखा होगा, पढ़े लिखे हैं तो। इसका काम क्या होता है? पेंसिल में लगा करके इससे हम सर्कल बहुत अच्छा खींच सकते हैं, है ना। इसके दो सिरे होते हैं, एक सिरा नुकीला होता है और दूसरे सिरे पर पेंसिल या फिर पेन रखने की व्यवस्था होती है। इसका काम होता है बराबर लंबाई अंकित करने के लिए, परंतु उन्हें मापने के लिए नहीं। चाप और वृत्त खींचने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। एक आपने और देखा होगा बॉक्स में होता है, जिसको लोग अक्सर फेंक देते हैं, कहते हैं किसी काम का नहीं है। बचपन में हम लोग इसको किसी काम का नहीं मानते, चूँकि इसमें दोनों तरफ सुई होती है, तो इसको मजाकिया में एक दूसरे को चुभाने के लिए प्रयोग करते हैं। बाकी कोई हम लोग के काम का नहीं होता है, लेकिन ये भी काम का है। इसे डिवाइडर कहा जाता है। ये सभी इंग्लिश वर्ड है डिवाइडर, ठीक है। उसके बाद इसके दो नुकीले सिरे होते हैं, दोनों तरफ सुई होती है। लंबाइयों की तुलना करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। मतलब यहाँ पर चौंक दो भैया, लाइन खींचिए, यहाँ पे चौंक दो और उतना उसको फैला लो, और फिर इसी को उतना ही फैला रहे ले जाके दूसरी लाइन पर रख दो, तो पता चलेगा ये लाइन कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है। इसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है, बाकी कोई मतलब नहीं होता है। अक्सर आपने देखा होगा हम लोग की जब ज्योमेट्री बॉक्स में बचपन में ये तीनों आते थे ना, जो आपके स्क्रीन पे आ रहे हैं, त्रिभुज चतुर्भुज की तरह, त्रिभुज की तरह, इनको हम लोग अक्सर फेंक देते थे क्योंकि ये किसी काम के नहीं होते थे। हमें सिर्फ काम गोला प्रकार का, पटरी का और चांदा का लगता था, बाकी इनका सबका कोई मतलब नहीं होता था। लेकिन अगर हम देखें ध्यान से तो ये हमारे काम के होते हैं। दो त्रिभुजाकार यंत्र हैं ये दोनों, एक में शीर्षों पर कोण पैंतालीस पैंतालीस नब्बे और दूसरे में तीस साठ नब्बे होते हैं। इनका काम क्या होता है? लंब रेखाओं और समांतर रेखाओं को खींचना इनका काम होता है। समझ गए ना? ये जो फिगर दिख रहे हैं दो, लंब और समांतर रेखाओं को खींचना इनका काम होता है। इन्हें आप एक साथ देख लो, दोनों को एक साथ। तो चलो फिर अब इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। एक बहुत ही सुप्रसिद्ध आपके सामने यंत्र आ रहा है जिसको चांदा बोलते हैं, या फिर इसे इंग्लिश में हम लोग प्रोटेक्टर भी कहते हैं। तो भैया प्रोटेक्टर क्या होता है, इसे तो आप सभी परिचित हो इससे। एक अर्धवृत्ताकार यंत्र जिस पर 180 डिग्री तक का भाग चिन्ह अंकित होता है। ये मापन दाईं ओर से जीरो से प्रारंभ होकर बाईं ओर से 180 पर समाप्त होता है, और ऐसा ही बाईं ओर से भी होता है। मतलब आप चाहे जिधर से कोण नापो, इधर से भी इधर से भी, दोनों तरफ से इसमें अंक अंकित होते हैं। इसका काम होता है कोणों को खींचना और उनको मापना।
अब देखो आपको इसमें एक पॉइंट समझाया गया है, एक वृत्त खींचना जब उसकी त्रिज्या ज्ञात हो। भैया वृत्त बनाना है जब त्रिज्या ज्ञात हो, इसको हम आपको प्रैक्टिकली दिखा देंगे। चलो इसमें कुछ नहीं करना है, आपको अपना पटरी लेना है, पटरी लेकर के जितने का वृत्त खींचना है, जैसे तीन सेंटीमीटर का खींचना है तो अपना प्रकार तीन सेंटीमीटर तक खोलना है। उसके बाद उसका जो सुई वाला बिंदु है एक जगह कॉपी में कहीं चुभा करके और फिर भैया उसी को पकड़ के घुमा देना है, बस आपका वृत्त बन जाएगा। एक्सरसाइज 14.1 का पहला क्वेश्चन हम आपको दिखाएंगे। चलो इस क्लास को देखो ध्यान से, पूरा देखना एंड तक, भागना मत, ठीक है। अब हम आपको प्रैक्टिकली दिखाएंगे, अभी तक तो आप किताबी भाषा देख रहे थे। तो चलिए शुरू करते हैं।
हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो, इस समय हम ज्योमेट्री पढ़ने वाले हैं, है ना। तो यहाँ से ध्यान से देखना क्या क्या हम सीखने वाले हैं। देखो यार, आज हम सीखेंगे ज्योमेट्री में पहला नंबर तो आप इन सभी उपकरण के बारे में जानेंगे, ये सब क्या हैं, ये क्या हैं, ये क्या हैं, ठीक है। इसे इंग्लिश में स्केल बोलते हैं, हिंदी में पटरी बोलते हैं, इसे इंग्लिश में प्रोटेक्टर, हिंदी में चांदा या कोण मापक बोलते हैं। इसे कंपास बोलते हैं या फिर इसे रूलर, सॉरी कंपास या फिर प्रकार कहा जाता है, हिंदी में गोला प्रकार कहते हैं, और ये पेंसिल होता है। हम्म। तो अभी इसके पहले आपने इसके बारे में थोड़ा बहुत परिचय देख लिया था किताबी भाषा में, लेकिन प्रैक्टिकली देख लिया। अब हमें क्या करना है यार, 3.2 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाना है। ये NCERT बुक 6 में class6 के 14.1 एक्सरसाइज में है। उसके पहले हम लाइनें खींचना देख लेते हैं, तब हम खींच पाएंगे वृत्त ना। देखो इसमें नंबर लिखे गए हैं 0 1 2 3 4 5 ऐसे लिखा गया ना। ये सभी एक एक सेंटीमीटर के अंतराल पे लिखे गए हैं। 15 सेंटीमीटर की ये पटरी है। हम्म साथियों इसमें होता क्या है, इसमें जो 1 और 2 है ना, इसके बीच में अगर देखो तो धीरे धीरे से आप देखो ध्यान से 5, ये देखो 5 6 7 8 9 10 कुल मिला के इसमें छोटी छोटी बिंदियां हैं ना, छोटी छोटी। जैसे 1.1 सेंटीमीटर की लाइन खींचना है तो हमें 1 के बाद में जो छोटी वाली लाइन है 1 पॉइंट वहाँ तक खींचना है। अगर हमें 2.7 का खींचना है तो हमें 2 तक तो खींचना ही है, इसके बाद हमें 7 पॉइंट छोटा छोटा गिनना है, 1 2 3 4 5 6 7 यहाँ तक, मतलब एकदम हल्का हल्का है। अगर आप इसके लिए हो तो आपके सामने दिखेगा ही है, ठीक है। चलो <clears throat> एक क्वेश्चन मैं अगर आपसे करता हूँ, उसे आप ध्यान से देखो, इसी में मैं लगा देता हूँ इसी पे। अगर मैंने आपसे कहा कि भैया तुम 3.2 सेंटीमीटर का पहले एक लाइन खींच के दिखाओ मुझे, तो चलो 3.2 सेंटीमीटर का लाइन खींचना है। बहुत अच्छी तो पेंसिल नहीं चल रही है, तो हमें क्या करना है, 3 सेंटीमीटर तो देखना है। पहले हम 0 पे एक पॉइंट लगा देते हैं, क्योंकि 0 से शुरू करना है, ये 0 हो गया, ठीक। 3.2 का मतलब जानते हो, देखो यार 3 सेंटीमीटर तो यहाँ है ही, यहाँ देख लो, थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, मैंने जूम कर दिया है। जीरो यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, 3.2 मतलब 3 यहाँ पे और 2 मतलब यहाँ पर छोटी छोटी दो लाइनें गिन लो, 1 2 मतलब यहाँ पे, ठीक है। तो ये अगर हम मिलाते हैं, अगर आप पटरी वगैरह अच्छी से पकड़ेंगे, पेंसिल वगैरह बढ़िया से पतली करके, बहुत बढ़िया बनेगा ये। अब ये 3.2 सेंटीमीटर की ये लाइन हो गई। बात को समझने की कोशिश करो, समझ गए ना। तो ये 3.2 सेंटीमीटर की लाइन हो गई। इस तरह से आप सीख लिए ना अपना। अब जब आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि 3.2 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाओ, तो इसमें कौन सी बड़ी मुसीबत है यार, बड़े आराम से बना सकते हो। चलो मैं बना के इसी में दिखा देता हूँ। 3.2 सेंटीमीटर पहले हम इसको नापेंगे प्रकार में, ठीक है। यहाँ से देखो ध्यान से, जीरो पे इस नोक को हम गड़ाएंगे सुई का जीरो पे, उसके बाद इसको 3.2 तक खोलेंगे, ये 3.2 तक ये खुलना चाहिए। यहाँ पे आपको पटरी में देखो 3 सेंटीमीटर पे ये खुल रहा है, ये देखो 3 है ना इस पे, लेकिन आपको 2 पॉइंट इसे और भी बढ़ा लेना है, हल्का सा एकदम। ये आ, 2 पॉइंट देखो और बढ़ गया ना, जना ही नहीं पड़ेगा ज़्यादा, बढ़ गया ना। अब ये 3.2 के माप का बन गया प्रकार। अब इसे कहीं भी रख दो एक जगह और ऐसे घुमा दो फटाफट, एक जगह लेकिन रहना चाहिए, नहीं तो ये इसे गोच उठेगा, किसी काम का नहीं बनेगा, ठीक है। एक ही जगह रहना चाहिए, ये इधर उधर नहीं जाना चाहिए। तो लो मैं इधर साइड बना देता हूँ, दिख तो यहाँ भी रहा है ना, दिख रहा है ना, ठीक है। कहीं भी इसको जमा दो, पेंसिल दबा दो कस के, पेंसिल यहाँ घुस जाए कॉपी में, फिर इसको आप ऐसे घुमाओ आराम आराम से। इसका ये चुरकी पकड़े रहना ऊपर साइड, इसी को पकड़ के घुमाते हैं पेंसिल, या फिर इसको ऐसे मत पकड़ना, नहीं ख़राब हो जाएगा अगर दोनों दबा के पकड़ लोगे तो, फिर वो कम हो जाएगा। केवल लोहे का ये जो प्रकार है या प्लास्टिक का जो भी रहे उसी को पकड़ना है और इसको ऐसे घुमा देना है। अब ये 3.2 सेंटीमीटर का एक वृत्त बन गया। कितने का बन गया? 3.2 सेंटीमीटर का एक वृत्त का ये फिगर आपके सामने आ गया, ठीक है। इसी तरह से अगर आपसे पूछा जाए 4.2 का बनाओ, 3.2 का बनाओ, तो आप सब बना सकते हो। एक क्वेश्चन और भी कह रहा है 4.7 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, तो भैया 4.7 का भी चलो खींच लेते हैं, उसमें कौन बड़ी बात है। ये लो 4.7, चलो नाप लो इसमें पटरी में, पहले जीरो पे पहले ये नोक गड़ाओ, ठीक है। और फिर इस पटरी में कितना नापना है, 4.7। ये देखो 4 यहाँ है, 7 गिनो, 1 2 3 4 5 6 7, हाँ मतलब ये यहाँ आ रहा है, यहाँ, ठीक है। अब ये 4.7 का मैंने नाप लिया, नापना नहीं जानते हो तो बता देना, जो 4 लिखा है ना उसी के बाद 4 पॉइंट और गिनना है छोटा छोटा, ये 4.7 का हो गया।
तो ये लो खाली मैदान आपके सामने उपस्थित है, यहीं पर इसको, इसका ऊपर का नोक साइड पकड़ लो जो ऊपर का है, और इसके बाद इसको ऐसे घुमा दो कहीं रख के, ये बीचों बीच पे रखना, दबा के रखना इसको नोक को, जिससे हटे ना अपनी जगह से। और उसके बाद ऐसे इसको चारों तरफ घुमा दो तो ये 4.7 सेंटीमीटर त्रिज्या का ये क्या बन जाएगा भैया, ये वृत्त बन जाएगा आपका, सर्कल बन जाएगा। कितने का बन जाएगा ये, 4.7 सेंटीमीटर त्रिज्या का ये सर्कल बन गया।
तो इस तरह से आप बना लोगे कि नहीं बना लोगे? बना लोगे ना, अब इसमें कोई मुश्किल नहीं है। इसके बाद जो है क्वेश्चन आप देखो तो 2.3 सेंटीमीटर का है, इसको आप घर से करोगे बना के दिखाना, ठीक है। 1.5 सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त बनाना, खुद से बनाना, 4.2, 3.0, 1.9, इसी तरह से और भी एग्जाम्पल खुद से लेना और कम से कम पचासों सवाल इस तरह के करना। और यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट और मैं आपको बता देता हूँ, देख लो। त्रिज्या और व्यास का मामला फंस जाता है ना, तो त्रिज्या जो है साथियों वो व्यास की हमेशा क्या होती है, आधी होती है। जैसे मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, एक वृत्त आपके सामने बना दिख रहा होगा, तो ये जो घूमा है पूरा 6.4 का है, क्या है, 6.4 सेंटीमीटर का है।
तो ये त्रिज्या है 6.4 सेंटीमीटर, मतलब यहाँ पर मान लो एक बिंदु है जहाँ ओ है, तो ये इतना 6.4 है और इधर भी 6.4 ही है, ये 6.4 सेंटीमीटर ये भी है।
लेकिन ये तो त्रिज्याएं हो गई, अगर व्यास पूछेगा तो इस साइड से लेके इस साइड तक पूरा नापेंगे तो 6.4 का दुगुना हो जाएगा 12.8 लगभग। बात समझ गए ना? तो त्रिज्या हमेशा व्यास की क्या होती है, आधी होती है, व्यास हमेशा त्रिज्या का दोगुना होता है। इस बात को अपने दिमाग में रख लो और कभी भूलना नहीं, ठीक है। तो चले फिर आगे बढ़ें। तो साथियों ये क्लास कैसी लगी आपको ज़रूर बताना। ये नंबर कॉल के लिए दिया गया है। अगर आप पूरा कंप्लीट कोर्स एक साथ पाना चाहते हैं, मतलब कम से कम समय में मैथ सीखना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पर फ़ोन करके क्लास को ज़रूर ज्वाइन कर लें। ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं, seven eight four three eight three three triple nine. और नहीं तो आप PVRstudy प्रयागराज को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन ऑन रखो और देखते रहो। कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल नहीं संकोच। लेकिन इस तरह से आपको हर दिन सिर्फ एक ही क्लास मिल पाएगी, 10-20 मिनट 40 मिनट की। अगर आप क्लास ज्वाइन करोगे तो आपको अनलिमिटेड वॉचिंग का टाइम मिलेगा, चाहे आप एक दिन में 10 क्लास देखो चाहे 5 क्लास देखो, ठीक है, चाहे जितनी क्लास देखो। तो फिर अगर इकट्ठा देखना है, कम समय है, तो आप ज्वाइन कर लो, नहीं तो यूट्यूब पे PVRstudy देखते रहो। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। फिलहाल इस क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत। चलते चलते निवेदन होगा, अगर आप इस क्लास को डेमो के रूप में देख रहे हैं तो दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, और अगर ऐप में देख रहे हैं, ज्वाइन किए हैं, तो आप नोट्स अवश्य बनाएं, नोट्स बनाएं और कंप्लीट क्वेश्चन जो करवाया जाए इसमें उसको आप कॉपी में भी लिखें, ठीक है। जय हिंद।